दोस्तों, हमारी सीरीज चल रही है Jim Corbett की बुक द ओमनीबस और उसकी स्टोरी चल रही है the man eating leopard of Rudraprayag. कहानी के पिछले पार्ट्स प्लेलिस्ट में है, आगे की कहानी कंटिन्यू करते हैं। अब दोस्तों, अगला चैप्टर है मैजिक। अब Jim Corbett जो कि तेंदुए के इंतजार में Rudraprayag के सस्पेंशन ब्रिज में पिछले 20 दिनों से बैठ रहे थे, तो Jim Corbett बोलते हैं, जब मैं शाम को सस्पेंशन ब्रिज की तरफ जाता था तो मेरे साथ दो आदमी भी जाते थे। वो नीचे से सीढ़ी पकड़ते थे, मैं ऊपर चढ़ जाता था और उसके बाद वो लोग सीढ़ी हटा लेते थे। जब दूसरे दिन हम वहां पहुंचे तो एक आदमी सफेद रंग के कपड़े पहना था, उसके सर पर और सीने पर कुछ चमक रहा था, वह खड़ा था। उसके हाथ में छह फुट ऊंचा एक क्रॉस था और वो केदारनाथ वाली रोड से ब्रिज की तरफ आया था। अब जब वो इंसान ब्रिज के पास पहुंचा, उसने अपना सर उस ब्रिज पे झुकाया। अब उसके बाद वो ऊंचा उठा, उसने अपने क्रॉस को झुकाया, फिर सिर झुकाया, फिर दो कदम आगे बढ़ा, फिर उसने सर झुकाया। वो ऐसा करता ही रहा हर थोड़ी देर में, जब तक वो चलता रहा उस ब्रिज पर। जब वो मेरे पास से गुजरा तो उसने अपना हाथ ऊपर उठाया सैल्यूट करने के अंदाज में, लेकिन क्योंकि वो प्रार्थना कर रहा था तो मैंने उससे कोई बातचीत नहीं की। और जब मैंने उसके सीने पर और सिर पर देखा जो दूर से चमक रहा था, तो वो सिल्वर क्रॉस थे। अब जो मेरे साथ आदमी थे वो भी आश्चर्यचकित थे, उतने ही जितना आश्चर्यचकित था मैं। और जब उसको खड़ी चढ़ाई Rudraprayag बाजार वाली चढ़ते हुए देखा तो मेरे आदमियों ने मुझसे पूछा कि ये कौन है और क्या है और ये किस देश से आया होगा। अब वो आदमी क्रिश्चियन था, इसमें तो कोई शक नहीं, लेकिन क्योंकि उससे मैंने बातचीत नहीं की थी, उसको बोलते हुए नहीं सुना था, उसकी लंबी दाढ़ी और लंबे बाल देख के मैंने अंदाजा लगाया कि ये जरूर नॉर्थ India का रहने वाला है। अगले दिन सुबह जब मेरे आदमी आए, उन्होंने सीढ़ी लगाई और उसकी हेल्प से नीचे उतरा और जा रहा था इंस्पेक्शन बंगलों की तरफ। अब मैं जब आगे बढ़ा तो मुझे वो आदमी एक जगह पे खड़ा हुआ नजर आया। ऐसा लग रहा था जैसे कि वो नदी का सर्वे कर रहा है। जब उसने मुझे देखा तो उसने मेरा अभिवादन किया और जब मैंने उससे पूछा कि क्या वजह है कि आप इस इलाके में आए हो, तो उसने कहा वो बहुत दूर देश से आया है और गढ़वाल के लोगों को उस बुरी आत्मा से मुक्ति दिलाने आया है जो कि आदमखोर के रूप में यहाँ के लोगों को परेशान कर रही है। और जब मैंने पूछा कि आप उनको मुक्ति कैसे दिलाओगे, तो उसने कहा कि वो एक टाइगर की आकृति बनाएगा, पुतला बनाएगा और उस बुरी आत्मा को उसके अंदर प्रवेश करने के लिए मजबूर कर देगा और उसके बाद उस टाइगर के बुत को नदी में बहा दिया जाएगा, नदी उसे समुद्र में ले जाएगी और उसके बाद वो बुरी आत्मा वापस नहीं आ पाएगी। अब Jim Corbett बोलते हैं कि वो जो कह रहा था उसमें मुझे पूरी पूरी शंका थी, लेकिन उसका जो विश्वास था उसकी मैं सराहना करता हूं। अब रोज सुबह जब मैं ब्रिज के टावर से उतर के वापस जाता था, उसे आता हुआ देखता था और जब मैं शाम को ब्रिज पर बैठने के लिए आता था, वो आदमी अभी भी नदी के किनारे कुछ ना कुछ काम कर रहा होता था। उसके पास बांस थे, रस्सियां थी, कागज था, सस्ता वाला कागज जिससे कि वो बना रहा था अपना टाइगर। उसका टाइगर कंप्लीट ही होने वाला था कि एक दिन तूफान आ गया, बारिश आ गई, टाइगर खराब हो गया। लेकिन अगले दिन फिर वो उसे बनाने में लग गया, साथ में गाना गाता रहता था। अब वो दिन आ गया जिस दिन उसका टाइगर कंप्लीट हो गया। उसका जो टाइगर था वो घोड़े के आकार का था और ऐसा कोई जानवर नहीं था जिससे कि उस टाइगर की शक्ल मिलती। अब हमारे पहाड़ के लोगों में ऐसा कौन है जिसे कि तमाशा दिख रहा हो और वो उसको देखकर आनंद ना ले। जब उस टाइगर को नीचे नदी के रेतीले तट पर ले जाया जा रहा था, बहुत सारे लोग थे जो मदद कर रहे थे, बहुत सारे लोग शोर शराबा कर रहे थे, सीटियां बजा रहे थे, लंबी लंबी ट्रम्पेट भी बजा रहे थे। अब जब वो टाइगर नीचे खड़ा कर दिया गया, उस आदमी ने अपना क्रॉस घुमाया जो कि छह फुट ऊंचा था, घुटनों पे बैठा, बहुत सारी प्रार्थना की ताकि बुरी आत्मा आए और इस टाइगर में घुस जाए। और उसके बाद उस टाइगर के पुतले को गंगा में बहा दिया गया, साथ में बहुत सारी मिठाई, फूल भी बहाए गए। अगले दिन जब मैं आया तो वो आदमी मुझे नजर नहीं आया। जब मैंने लोगों से पूछा कि वो कहाँ गया, तो लोगों ने जवाब दिया कि अच्छे इंसान, अच्छे संत कहाँ से आते हैं, कहाँ जाते हैं, किसी को कुछ मालूम नहीं होता। और जिन लोगों ने उसे संत बोला था, इनके माथे पे चंदन का लेप था और ये लोग हिंदू थे, उसके बावजूद इन्होंने दूसरे धर्म वाले का सम्मान किया था। और Jim Corbett का बोलना है कि जिस देश में आस्था इतनी बड़ी है, जहां पासपोर्ट की जरूरत नहीं होती है, कोई भी इंसान उत्तर से लेके दक्षिण तक भगवा वस्त्र पहन के या इस तरह से सफेद वस्त्र पहन के, हाथ में क्रॉस लेके या फिर भिखारी का कटोरा लेके उत्तर से दक्षिण तक चला जाएगा तो उससे कोई सवाल नहीं पूछा जाएगा। अब अगला चैप्टर है अ नियर स्केप। अभी जब मैं ब्रिज को गार्ड ही कर रहा था उस टाइम पर आइबर्टसन और उनकी वाइफ जीन वहां पर आ गए इंस्पेक्शन बंगलों में। और क्योंकि इंस्पेक्शन बंगलों में कमरे सीमित ही थे तो मैंने उनके रहने के लिए बंगला खाली कर दिया और अपना 40 पाउंड का टेंट पिलग्रिमेज रोड की तरफ लगा लिया। अब एक ऐसा जानवर जो उस इलाके में घूम रहा हो, जो कि खतरनाक हो, आदमखोर हो, हर घर के दरवाजे पर उसके पंजों के निशान हो, उसके सामने एक टेंट कोई सुरक्षा नहीं प्रदान करता। तो मैंने अपने आदमियों से कहा कि कटीली बाड़ लगा दो चारों तरफ, जहां पर हम लोग कैंपिंग करने वाले हैं। अब जहां पर हम बाड़ लगा रहे थे उसके पास ही ग्राउंड में एक बड़ा सा नाशपाती का पेड़ था, जिसकी शाखाएं हमारे उस कटीले बाड़ के ऊपर आ रही थी। कुछ तो हमारे काम में रुकावट भी डाल रही थी। तो मैंने अपने आदमियों से कहा कि जितनी शाखाएं बाड़ बनाने में रुकावट डाल रही हैं उन्हें काट दो। लेकिन जब वो शाखाएं काटने लगे तो मुझे लगा कि दिन के समय पर ये पेड़ और ये शाखाएं छांव देने का काम कर रही हैं, धूप से बचा रही हैं। तो मैंने उनसे कहा इन शाखाओं को लटकने दो, जितनी नीचे परेशान कर रही हैं उन्हें काट दो। अब वो 45 डिग्री पर शाखाएं हमारी फेंस के अंदर आ रही थी। अब उस कैंपिंग के बाड़े में हम लोग 8 आदमी थे। जब हमने खाना खा लिया तो जिस रास्ते से हम उस बाड़े में घुसे थे, मैंने वहां अच्छी तरह से कांटे लगा दिए, यानी कि उसे बंद कर दिया। लेकिन फिर मैंने ध्यान दिया कि मैन ईटर के लिए बड़ा आसान होगा कि वो पेड़ पर चढ़े और उन शाखाओं से हमारे बाड़े के अंदर आ जाए। लेकिन अब रात हो चुकी थी, कुछ करने की स्थिति नहीं थी। तो मैंने सोचा कि अगर आज वो लेपर्ड नहीं आया तो कल इन शाखाओं को कटवा दूंगा। मेरे पास अपने आदमियों के लिए कोई कैंप नहीं था, यानी कि टेंट नहीं था। और मैंने उनसे कहा था कि तुम लोग आइबर्टसन के आदमियों के साथ स्टाफ क्वार्टर्स में ही सो जाओ, इंस्पेक्शन बंगलों में। लेकिन मेरे आदमियों ने ऐसा करने से मना कर दिया था। उनका कहना था हम अकेले आपको छोड़ेंगे नहीं, क्योंकि खतरा बहुत ज़्यादा है। अब मेरा जो कुक था, जो कि बहुत ज़्यादा खर्राटे लेता था, मुझसे करीब 1 गज की दूरी पर सो रहा था और उसके पीछे बाकी के सारे आदमी सार्डिन मछलियों की तरह, जो कि एक छोटे से बाड़े में रहती हैं, वैसे सो रहे थे। अब हमारे डिफेंस में वो पेड़ एक हमारी कमजोरी था और उसके बारे में सोचते हुए मैं सो गया। अब ये एक अच्छी चांदनी रात थी।
अचानक से मेरी नींद खुली क्योंकि मुझे आवाज़ आई थी जैसे कि लेपर्ड पेड़ पर चढ़ रहा हो। मैंने जल्दी से राइफल उठाई जो कि लोडेड थी, मेरे साइड में रखी थी। जल्दी से मैं झटके से उठा, अपने पैर स्लीपर्स में डाले क्योंकि बाहर बहुत सारे कांटे थे, चप्पल पहनना जरूरी था। तभी मुझे पेड़ से बहुत सारे क्रैक्स की आवाज़ आई। तभी मेरे कुक की आवाज़ आई, भाग भाग। एक झटके में टेंट के बाहर आ गया। राइफल फिर उठाई, राइफल जल्दी से घुमाई, लेकिन अब तक काफ़ी देर हो गई थी। उसके पहले ही वो लेपर्ड छलांग मार के चला गया। जल्दी से मैंने कटीली बाड़ से कांटे हटाए, भाग के उस खेत की तरफ गया। अब मैं ढूंढने की कोशिश कर रहा था कि लेपर्ड कहाँ है। तभी सामने वाले पहाड़ से जैकल की अलार्म कॉल आई। मैं समझ गया कि वो तेंदुआ मेरी पहुंच से बाहर जा चुका है। अब कुक ने बताया कि वो अपने पीठ के बल सो रहा था। तभी उसे कुछ आवाज आई क्रैक की। उसने आंख खोली तो देखा पेड़ के ऊपर तेंदुआ है, सीधे उसका चेहरा नजर आ रहा था और वो मेरे ऊपर कूदने की तैयारी कर रहा था। अगले दिन वो पेड़ ही काट दिया गया, बाड़ को और मजबूत कर दिया गया। हम लोग वहां कई दिन रहे, गहरी नींद में सोए, लेकिन उसके बाद लेपर्ड आया नहीं। अगला चैप्टर है दोस्तों, द जिन ट्रैप। अब कई दिन तक आसपास के गांवों से खबर आती रही कि कई घरों में उस लेपर्ड ने असफल प्रयास किए अंदर घुसने के, और मुझे मालूम था कि वो लेपर्ड अलकनंदा के इस साइड पर ही है जिस साइड पर मैं उसे ढूंढ रहा हूं। आइबर्टसन के आने के कुछ दिन बाद ये खबर मिली कि लेपर्ड ने एक गाय को मार दिया है Rudraprayag से दो मील की दूरी पर। और जिस गांव पर मैं लेपर्ड के इंतजार में रात को बैठा था, भूसे के ढेर में, उससे आधा मील की दूरी पर। जब हम वहां पर पहुंचे तो हमने देखा कि एक गौशाला का दरवाजा लेपर्ड ने तोड़ा था। कई गाय में से एक गाय को खींच के ले गया था। एक गाय को बाहर ले जाने की कोशिश की थी, लेकिन दरवाजे से उसे बाहर नहीं निकाल पाया, तो उसने वहीं दरवाजे पर बैठ के उसको खाया जितना वो उसे खा सका। अब वो घर गांव के बीचों बीच में था। हमने पूरे गांव का सर्वे किया और डिसाइड किया कि अगर हम एक घर की दीवार में थोड़ा छेद कर दें तो हम उस शिकार को देख सकते हैं जो कि पड़ा हुआ है। अब जो इस घर का मालिक था वही गाय का भी मालिक था, और वो हमारे इस प्लान में कोऑपरेट करने के लिए दिल से तैयार था, क्योंकि उसकी गाय को लेपर्ड ने मार दिया था। उसके बाद हमने सैंडविच खा ली, चाय पी ली जो कि हम साथ में लेके आए थे, और फिर उस छेद के थ्रू हम रात भर उस शिकार को गार्ड करते रहे, लेकिन तेंदुआ आया नहीं। अगले दिन सुबह गांव वाले हमें विलेज राउंड पर लेके गए।
और हमें निशान दिखाए कि उस तेंदुए ने समय समय पर दरवाजों को तोड़ने की कितनी कोशिशें की थी। ये निशान पुराने थे। एक दरवाजे पर निशान काफी गहरे थे। मालूम चला कि ये वो घर है जिसमें 40 बकरियों के साथ वो बच्चा सो रहा था जिस पर तेंदुए ने हमला कर दिया था। एक दो दिन के बाद एक गाय को फिर लेपर्ड ने मार दिया, इंस्पेक्शन बंगलों से कुछ सौ गज की दूरी पर। यहां पर भी लेपर्ड गाय को बाहर नहीं ले जा पाया तो वहीं पर बैठ के उसे खाया। इस जगह से 10 गज की दूरी पर एक भूसे का ढेर था जो जमीन से 2 फीट ऊपर बनाया गया था। हमने डिसाइड किया कि रात को हम इस भूसे के ढेर में बैठेंगे, क्योंकि खबर हमारे पास सुबह सुबह आ गई थी तो हमारे पास पूरा दिन था। तो उस भूसे के ढेर के पास में एक बहुत बढ़िया मचान बनाया गया और मैं कह सकता हूँ कि मचान, जितने मचान मैंने बनवाए थे शिकार के लिए, उनमें से सबसे बेहतर था। इसका काम शुरू करने के पहले उस भूसे को ढेर को हटाया गया, वहाँ पोल खड़े किए गए। अब पोल सपोर्ट करके एक प्लेटफॉर्म के बाद नीचे एक छोटा प्लेटफॉर्म बनाया गया, उसमें एक पतली मैश चारों तरफ बांधी गई। अब जो नीचे वाला प्लेटफॉर्म था उसके नीचे का हिस्सा ही छोड़ा गया था, ऊपर वाला सारा हिस्सा मैश से कवर कर दिया था। उसके बाद चारों तरफ से उसमें भूसा लपेट दिया गया था। अब वो भूसे का ढेर बिल्कुल वैसा ही हो गया था जैसे वो मचान बनाने के पहले था। उस भूसे के ढेर का एक और मालिक था जो कि उस वक्त गांव से बाहर गया था, और जब वो वापस आया तो उसे अपनी आंखों पर विश्वास भी नहीं हुआ। उसने चारों तरफ राउंड लिया तब भी उसे कुछ मालूम नहीं चला। जब उसे पीछे दूसरा भूसे का ढेर दिखाया गया, क्योंकि उसके अंदर से जो भूसा निकला था उसे कहीं और लगाया था, तब उसे यकीन हुआ। अब सूरज डूबने वाला था तो उस मचान में हमने एक छेद छोड़ा था। उस छेद के थ्रू घिसट घिसट के हम मचान के अंदर चले गए। उसके बाद पीछे से हमारे आदमियों ने उस छेद को भी बंद कर दिया। आइबर्टसन, जिसकी की हाइट मुझसे कम थी, वो ऊपर के मचान में बैठा। और जब हम लोग कंफर्टेबल हो गए तो हम दोनों ने अपने अपने प्लेटफॉर्म से भूसे से थोड़ा छेद बना लिया, जिससे हम देख भी सकें और बंदूक भी निकाल सकें। अब यह तय हुआ कि जब लेपर्ड आएगा तो हम लोग आपस में बातें नहीं कर पाएंगे, एक दूसरे को इशारा नहीं कर पाएंगे। तो यह तय हुआ जिसे लेपर्ड पहले दिखे वो गोली चला दे, क्योंकि चांदनी रात थी, इलेक्ट्रिक लाइट यूज़ करने की कोई ज़रूरत नहीं थी। अब जब गांव के लोगों ने डिनर कर लिया तो उसके बाद जितनी भी आवाज़ें घरों से आ रही थीं, आवाज़ आनी बंद हो गई। करीब रात के 10 बजे मैंने आवाज़ सुनी कि लेपर्ड पहाड़ से नीचे उतर रहा है। हमारे भूसे के ढेर के नज़दीक वो आके थोड़ी देर के लिए रुका, फिर उसके नीचे क्रॉल करके घुसने लगा। यानी जो लकड़ी का प्लेटफॉर्म था उसकी जो मोटाई थी वही डिस्टेंस था हम दोनों के बीच में, उसका सर और मेरे बीच में। उसके बाद वो धीरे धीरे घिसट के आगे को बढ़ने लगा। मैं इंतजार कर रहा था कि वो आगे निकले और मुझसे तीन से चार फीट की दूरी पर वो मुझे नजर आए। तभी ऊपर के प्लेटफॉर्म से हल्की सी आवाज आई और लेपर्ड झटके से और वो पहाड़ के ऊपर भाग गया। ये जो आवाज आई थी, आइबर्टसन ने अपनी पोजीशन चेंज की थी क्योंकि उसके पैरों में क्रैम्प आ गया था। उसके बाद वो लेपर्ड दोबारा उस शिकार पर आया नहीं। अब दो दिन के बाद फिर एक गाय को Rudraprayag बाजार के पास लेपर्ड ने मारा। इस गाय का मालिक अपने एक कमरे के मकान में अलग थलग रहता था और उसने अपने इस एक कमरे के मकान को एक लकड़ी से पार्टीशन बना के किचन और बेडरूम में कन्वर्ट किया था। अब रात को उसे किचन में से कुछ आवाज आई थी क्योंकि वो दरवाजा बंद करना भूल गया था। अब जो दरवाजा खुला था उससे जो चांदनी अंदर आ रही थी उसमें उस आदमी ने देखा कि लेपर्ड धीरे धीरे लकड़ी का प्लैंक हटाने की कोशिश कर रहा है। वो आदमी पसीने से तरबतर था, देख रहा था और लेपर्ड एक कमजोर प्लैंक को ढूंढ रहा था जिसको कि वो हटा सके। और जब लेपर्ड को कुछ नहीं सूझा तो बाहर निकला। घर के बगल में जो गाय बंधी थी उसे उसने मार दिया और जब उसने गाय को मारा तो उस रस्सी को भी तोड़ दिया जिससे गाय बंधी थी। थोड़ी दूर तक खींच के ले गया, अच्छा खासा जितना वो उसे खा सकता था उसे खाया, फिर चला गया। अब पहाड़ के किनारे पर जहां वो गाय पड़ी थी उससे करीब बीस गज की दूरी पर एक ठीक ठाक पेड़ था। उसके ऊपर की ब्रांचेज में भूसे का ढेर बनाया हुआ था। अब यह अपने आप बना बनाया मचान था क्योंकि उसके नीचे ढाल थी, काफी गहराई थी। मैंने और आइबर्टसन ने डिसाइड किया कि हम इसमें बैठेंगे। अब लेपर्ड को मारने के लिए सरकार ने कुछ दिन पहले ही एक जिन ट्रैप भेजा था। यह जिन ट्रैप करीब पांच फीट लंबा था और इसका वजन था करीब 80 पाउंड्स। ये अपनी तरह की सबसे ज्यादा डरावनी चीज थी जिसे कि मैंने देखा था। इसमें लोहे के दांत लगे हुए थे। एक दांत की लंबाई थी तीन इंचेस। करीब 24 इंच तक ये दांत फैले हुए थे और इसके स्प्रिंग को दबाने के लिए दो आदमियों की जरूरत पड़ती थी। अब शिकार को छोड़ने के बाद लेपर्ड एक फुटपाथ पर चला था जो कि एक खेत था, जो कि था करीब 40 गज चौड़ा। उसके पास में ही एक और खेत था और उसके बाद पहाड़ी थी जिसमें बहुत सारी झाड़ियां थी। अब इसमें एक खेत से दूसरे खेत के बीच में तीन फुट की ऊंचाई थी और हमने वो जिन ट्रैप वहीं पर लगा दिया। हमें उम्मीद थी कि लेपर्ड अपना कदम वहां रखेगा। हमने कुछ कांटे और झाड़ियां भी वहां पर बिखरा दी। इस जिन ट्रैप का एक पार्ट आधा इंच मोटाई वाली चेन से जुड़ा हुआ था। उसके आखिरी में एक छल्ला लगा था। हमने एक खूंटा गाड़ के मजबूती से बांध दिया। जब ये सारे इंतजाम कर दिए गए तो जीन आइबर्टसन हमारे आदमियों के साथ इंस्पेक्शन बंगलों में चली गई और मैं और आइबर्टसन उस भूसे के ढेर पर चढ़ गए। थोड़ा सा एक लकड़ी को हमने बांध के अपना एक स्क्रीन सा बना लिया जहां से हमें बाहर नजर आ रहा था। अब जब हम बैठ के कंफर्टेबल हो गए, हमें इंतजार था उस लेपर्ड का, हमें उम्मीद थी आज हम चूकेंगे नहीं। जैसे ही शाम ढली वैसे ही आसमान में बहुत सारे बादल आ गए और हमें लग रहा था कि नौ बजे तक तो चंद्रमा नजर नहीं आएगा। तो तब तक अगर लेपर्ड आता तो हमें इलेक्ट्रिक लाइट की जरूरत पड़ने वाली थी। अब ये लाइट काफी भारी थी और आइबर्टसन ने कहा कि इसे तुम अपनी राइफल पे लगा लो। मैंने लगाया, बड़ी मुश्किल से लगाया क्योंकि भारी बहुत थी। अब जब अंधेरा हो गया तो काफी गुस्से वाली गुर्राने की आवाज आ रही थी। ऐसा लग रहा था कि लेपर्ड जिन ट्रैप में फंस चुका है। जब मैंने इलेक्ट्रिक लाइट जलाई तो देखा कि लेपर्ड उलझा हुआ है जिन ट्रैप में, शायद उसके अगले पैर फंस गए थे। अब मैंने जल्दी जल्दी में अपनी पॉइंट फोर फाइव जीरो राइफल से जो गोली मारी, वो गोली उस चेन में ही लग गई जिससे खूंटा बंधा हुआ था। और उसके बाद मुझे दिखा लेपर्ड छलांग मार के जाता हुआ। उसके पीछे पीछे वो चेन जा रही थी, तो मेरी लेफ्ट बैरल से मैंने एक शॉट लिया और आइबर्टसन ने अपनी शॉट गन से दो शॉट मारे, लेकिन ये सारे शॉट लेपर्ड को लगे नहीं। अपनी राइफल को जब मैं रीलोड कर रहा था तो मेरा हाथ लग गया उस लाइट में, उसका कोई फंक्शन खराब हो गया और उसके बाद वो चली ही नहीं। हमारे फोर शॉट्स और लेपर्ड के गुर्राने की आवाज़ सुन के आसपास के घरों के लोग निकल आए। उनके हाथ में थी लालटेन और पाइन टॉर्चेस, जो कि पाइन की लकड़ी को जलाने की मशाल होती है। वो चारों तरफ से निकल के आने लगे। अब उन्हें चिल्ला के यह समझाना कि लेपर्ड को गोली लगी नहीं है, किसी काम का नहीं था, क्योंकि वो सारे लोग खुद चिल्ला रहे थे, हमारे चिल्लाने की आवाज़ सुनने वाले नहीं थे। अब मैं जल्दी जल्दी से उस मचान से उतरा, अपनी राइफल लेके आगे बढ़ा। आइबर्टसन ने पेट्रोल पंप में पंप मारे और उसे जलाया, जिसे कि हम साथ लेके आए थे। अब किसी तरह से आइबर्टसन ने वो लैंप मुझे पकड़ाया, फिर आइबर्टसन खुद उतरा। उसके बाद हम बढ़ चले उस तरफ जहां गया था लेपर्ड। अब एक जगह काफी ढलान सी थी। आइबर्टसन ने वो लैंप अपने सर पे रखा था और उसकी रोशनी में मैं उससे नीचे उतरा और उसके नीचे ढलान सी थी, वहां पर लेपर्ड बैठा था क्राउचिंग पोजीशन में और गुर्रा रहा था। कुछ ही सेकंड में मेरी गोली उसके सिर के आर पार निकल गई। आसपास पब्लिक जमा थी, खुशी के मारे नाच गा रहे थे। अब मेरे सामने एक बड़े साइज का लेपर्ड पड़ा था, जिसने एक दिन पहले ही लकड़ी का पार्टीशन हटाने की कोशिश की थी एक इंसान को मारने के लिए, और उसे उस इलाके में मारा गया था जहां बहुत सारे लोगों की जान गई थी। ये मानने के लिए पर्याप्त कारण थे कि यही है Rudraprayag का आदमखोर। मैंने वो रात देखी थी जब मैं उस महिला की लाश के पास बैठा था। वो एक काली अंधेरी रात थी। तो मैंने उस लेपर्ड की एक आकृति सी देखी थी और इस लेपर्ड को देखा था तो मुझे लग रहा था कि ये Rudraprayag का आदमखोर लेपर्ड नहीं है। लेकिन लोग खुशियां मना रहे थे। आगे आगे चल रहा था आइबर्टसन, पीछे था लेपर्ड, सबसे पीछे चल रहा था मैं, और उस पूरी भीड़ में अकेला मैं था जो कि जानता था कि ये Rudraprayag का आदमखोर नहीं है। मेरे ख्यालों में एक घटना आ रही थी जब मैं एक बच्चा ही था, और ये घटना थी मेरे विंटर होम के पास की। और इस घटना को मैंने एक पुस्तक में लिखा है जिसका कि टाइटल है ब्रेव डीड्स। ये भी कह सकते हैं कि वो ब्रेव डीड नहीं थी, ब्रेवेस्ट डीड थी। इस घटना में दो इंसान शामिल हैं। एक का नाम था स्मिटन, जो कि था इंडियन सिविल सर्विसेज से, और दूसरा था ब्रेडवुड, जो कि था फॉरेस्ट डिपार्टमेंट से। तो दोस्तों, ये घटना और बाकी की कहानी कंटिन्यू करेंगे अगले एपिसोड में। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए। चलिए मिलते हैं नए एपिसोड में, तब तक के लिए ऑल द बेस्ट, वंदे मातरम।